इस साल का पहला सूर ग्रहन 20 अप्रेल को लग रहा है यहाँ एक hybrid सूर ग्रहन है जो वल्याकार और पूर्ण ग्रहन का सयोजन होता है hybrid सूर ग्रहन के दोरान सूर कुछ सेकेंड्स के लिए चंद्रमा के चारों और एक रिंग का आकार बनाता है सूर ग्रहन एक खगोली घटना है जिस पर दुनिया भर के विग्यानिकों की नजर होती है हलाकि भारत में ग्रहन के कई धार्मिक महत्व भी है hybrid ग्रहन एक दुरलब घटना है ऐसे में आपको बताते हैं कि आज का सूर ग्रहन कब और कहां होगा और आप इसे कैसे देख पाएंगे 2023 का पहला सूर ग्रहन पांच घंटे 24 मिनट के लिए लगेगा यह 20 अपरेल 2030 को सुबह 7 बच कर 4 मिनट पर शुरू होगा और दोपहर 12 बच के 29 मिनट पर खत्म हो जाएगा हलाकि इस बार या दुरलब खगोली घटना भारत में नजर नहीं आएगी लेकिन सिंगापूर, मलेशिया, थाइलेंड, ताइवान, जापान, फिजी, कमबोडिया, चीन, अमेरिका, इंडोनेशिया, अंटार्क्टिका, दक्षिन हिंद महासागर, दक्षिन प्रशांत महासागर, न्यूजिलेंड, वियतनाम और फिलिपिन्स जैसे देशों में इस से देखने के लिए किसी उपकरण का ही इस्तमाल करें, भारत में भले या नजारा ना देखे, लेकिन हाइब्रेट ग्रहन की घटना को अमेरिकी स्पेस एजनसी नासा की यूटूब चैनल पर लाइव देखा जा सकता है, आप इस घटना को timeanddate.com पर भी देख सकते हैं, जो दो सूरी पर और दो चंद्रमा पर लगेंगे